The Ranveer show clips में स्वागत है आपका। बस देखते रहो और सीखते रहो। आ, सबसे डरावनी या सबसे शॉकिंग चीज़ आपको क्या लगी है आपके पूरे डायबिटोलॉजिस्ट होने के करियर में? मतलब कुछ ऐसे सरप्राइजिंग चीज़ जो आपने एक्सपेक्ट भी नहीं की थी कि यार ये भी हो सकता है इस दुनिया में,
ओके, यहाँ एक इंटरेस्टिंग बात बताऊंगा मैं। diabetes जब इस 1970 1980 के समय ब्लड टेस्ट शुरू हुए थे, उसके पहले बहुत ज़्यादा ब्लड टेस्ट नहीं थे, यूरिन टेस्ट होती थी। यूरिन में स्ट्रिप डाला और शुगर, उसमें शुगर प्लस आया तो बोला diabetes है। उसके भी पहले जब यूरिन टेस्ट नहीं थे, पता है डॉक्टर कैसे डायग्नोस करते थे diabetes कैसे है, कि भाई जब भी आप जहाँ पेशाब करते हैं टॉयलेट में, वहाँ अगर चींटियाँ दिखी वो diabetes है, पेशाब में शुगर है, चींटियाँ आएंगी और उनको तो मीठा लगेगा।
क्योंकि पेशाब में चीनी है।
और वैसे तो मेरे एक पेशेंट हैं, उन्होंने देखा कि जब भी सुबह वो टॉयलेट में जाती हैं तो उनको चींटियाँ दिखती हैं, और फिर पता लगाया उन्होंने घर में कि रात में कौन टॉयलेट कर रहा है, कौन पेशाब जा रहा है। उनका 18-19 साल का बेटा था, वो रात को पेशाब करने जाता था 2-3 बार। तो मेरे पास आए, लॉकडाउन का समय था, वो लड़का क्रिकेट खेलता था। लॉकडाउन में ऑफकोर्स हम सब घर में कैद हो गए तो क्रिकेट उनका बंद हो गया, और ये स्विगी जोमेटो चालू होने से वो लड़के को चाइनीज़ खाने का बहुत शौक था, तो वो रोज़ रात को 10-11 बजे चाइनीज़ खाना मंगा के खाता था और फिर रात को पढ़ाई करता था या जो भी टीवी देखता था। तो पेशाब एक दो बार करता होगा। मॉर्निंग में मदर ने नोट किया कि भाई चींटियाँ हैं, उनको स्ट्राइक किया कि भाई इनका शुगर का टेस्ट करना चाहिए। वो लड़के को शुगर आ गया। घर मेरे पास लेके आई बेटे को, मैंने पूछा कि आप उनको चाइनीज़ क्यों खाने दे रही थी, आपको तो मालूम है, मेरे पेशेंट हैं, कि मालूम है आपको घर का खाना खाना चाहिए। तो बोलती है सर क्या बताऊँ, मैं तो 7-8 बजे उसको घर का पूरा खाना खिलाती थी, पूरा खाना बिठा के खिलाती थी घर का, उसके बाद रात को वो डिनर चाइनीज़ ऑर्डर कर लेता था एक और बार, मतलब वो 2 बार खाना खा रहा है रात का। तो this was a bit different, not funny but एक अलग ये मौका था जब किसी माँ ने अपने बच्चे का diabetes एक पुराने तरीके से जो सालों पहले या दशकों पहले डायग्नोज होता था, पेशाब मतलब टॉयलेट में चींटियाँ देखने से, उन्होंने उस तरह से देख के डायग्नोज किया। अदरवाइज तो मालूम ही नहीं पड़ता, और अगर मालूम नहीं पड़ता है तो मैंने आपको बताया साइलेंट किलर है ये, तो धीरे धीरे आंखों पे, किडनी पे, हार्ट पे डैमेज कर सकता है। आजकल हम 20 साल, 22 साल, 25 साल में भी हार्ट अटैक देख रहे हैं, तो कहीं कहीं इसमें बाकी भी कारण होते हैं, बट diabetes भी कहीं कहीं एक छुपा हुआ कारण है। जो आपके हार्ट के जो ब्लड सप्लाई है वहाँ पे अथेरोस्क्लेरोसिस करके एक है जो वहाँ कोलेस्ट्रॉल जमा करता है, हार्ट के ब्लड सप्लाई को थोड़ा सा रोकता है, उस वजह से भी हार्ट अटैक होता है।
मतलब टेक्निकली ऐसा लग रहा है कि diabetes आपके बॉडी के लिए एटम बॉम्ब है, करेक्ट?
बिल्कुल बिल्कुल।
मतलब और जैसे कैंसर एक बहुत लेट स्टेज के बाद होता है और वो भी एक तरह की एटम बॉम्ब भी होती है बॉडी के लिए, uh, पर diabetes, टाइप टू diabetes के लिए स्पेशली बहुत वक्त लगता है और सब कुछ नष्ट कर सकता है आपके बॉडी के अंदर।
बिल्कुल, बहुत सक्षम है सारी चीज़ें नष्ट करने में, और एक स्लो पॉइजन है, स्लो पॉइजन है। कैंसर होगा आपको अचानक मालूम पड़ेगा, of course will not go into that discussion, but यहाँ पे diabetes एक स्लो पॉइजन है जो धीरे धीरे कितने बार, एक मैं एक और चीज़ याद करूँगा,
ji ji.
एक एक पति है मेरे वहाँ दरवाजे पर नॉक किया हॉस्पिटल में और अपनी पत्नी को हाथ पकड़ के लेके आए। पत्नी धीरे धीरे चल रही है, पहली बार मेरे पास पेशेंट आ रहा है, उन्होंने कुर्सी पे बिठाया। मुझे दो तीन मिनट लगे जानने में कि पत्नी की दोनों आंखें diabetes की वजह से चली गई हैं।
है? आंखें मतलब
यंग यंग थर्टी थर्टी ऑड का कपल था, थर्टी साल, तीस साल की उम्र रही होगी और diabetes आंखों पे भी असर कर सकता है और इनफैक्ट कैटरैक्ट के बाद diabetes इंडिया में अंधे होने का सबसे बड़ा कारण है, सबसे इंपॉर्टेंट कारण है। तो कैटरैक्ट तो क्या उम्र से होता है, सबको होता है। diabetes ऐसी चीज़ जो प्रिवेंटेबल है, कैटरैक्ट आप रोक नहीं सकते, जो मोतिया बिंदु बोलते हैं हम, उसको आप रोक नहीं सकते, diabetes को तो हम रोक सकते हैं।
जी।
तो मुझे इतना दुख हुआ उन, उनको देख के कि भाई हाथ पकड़ के लेके आ रहा है, आप इमेजिन कीजिए पति और उनकी वाइफ की दोनों आंखें चली गई, बिठाए मेरे सामने, बोला सर इनको शुगर है और आप शुगर कंट्रोल कीजिए।
मतलब मतलब बॉडी के कोई भी टिश्यू को डिस्ट्रॉय कर सकता है diabetes, और लॉजिक वही है, उन टिश्यूज तक आपकी ब्लड शुगर पहुंच रही नहीं है क्योंकि इंसुलिन का प्रॉब्लम है,
बिल्कुल सही। नहीं, वहाँ ज़्यादा ब्लड शुगर पहुँच रही है,
ज्यादा ब्लड शुगर पहुंच रही। अच्छा, मतलब वो
ज़्यादा, हाँ, खून में तो शुगर है, यूटिलाइज नहीं हो पा रही है,
नॉर्मली हाँ यूटिलाइज नहीं हो पा रही। मतलब एक नॉर्मल हेल्दी इंसान की बॉडी में शुगर पहुंचती है पर यू, यूज हो जाती है।
यूज़ हो जाती है। यहाँ पे यूज़ नहीं हो रही तो आंख में जो पर्दा होता है, हम उसको रेटिना कहते हैं, वहाँ पे जाके शुगर छोटी छोटी ब्लीडिंग करती है, पहले छोटी छोटी ब्लीडिंग करती है।
हाँ जी, ग्लूकोज की वजह से ब्लीडिंग हो जाती है।
बिल्कुल, क्योंकि जो ब्लड वेसल है वहाँ पे ब्लड वेसल में असर आता है शुगर का और थोड़ा कोलेस्ट्रॉल का भी असर आता है, उस वजह से आंख के पर्दे में ब्लीडिंग हो जाती है।
जी।
अब यहाँ भी एक प्रॉब्लम है कि छोटी मोटी ब्लीडिंग आपको दिखेगी नहीं। तो मैं एक चीज़ अपने सुनने वालों से कहना चाहूँगा कि अगर आपको diabetes है, साल में एक बार आपको अपने आँख के डॉक्टर को दिखाना बहुत ज़रूरी है।
एक मिनट सर, बायोलॉजिकली स्पीकिंग आप एक्सप्लेन कर सकते हो थोड़ा ज़्यादा कि शुगर वहाँ जाकर कैसे नष्ट कर सकती है आपके उस सेल्स को? सॉरी यार, आपका पॉडकास्ट का फ्लो तोड़ दिया, पर मैं बस ये कहना चाहता हूँ, firstly thank you for supporting us throughout the years. Secondly, हमने एक नया इनिशिएटिव स्टार्ट किया है जिसका नाम है बियर बाइसेप्स स्किल हाउस। इसकी इंटेंशन ये है कि भारत की अपस्किलिंग जर्नी में हम अपना थोड़ा सा योगदान दे दें। हम लेकर आए हैं आपके लिए कमर्शियल एडिटिंग का कोर्स, क्योंकि ये है बियर बाइसेप्स टीम का कोर स्किल सेट। बहुत सारे अपस्किलिंग कोर्सेज आ रहे हैं, तो at least check out Beer Biceps Skill House, follow our YouTube channel, follow our Instagram page. But for now enjoy this episode of TRS.
Basically वो ये कि आँख का जो पर्दा है वहाँ पे जाके छोटी छोटी ब्लीडिंग हो जाती है और वो उसमें भी प्रॉब्लम ये है कि आपको मालूम नहीं पड़ेगा, आप बोलेंगे मुझे तो सब सही दिख रहा है। वो ब्लीडिंग इतनी छोटी होती है कि खाली एक ऑफ्थेल्मोलॉजिस्ट, आँख के स्पेशलिस्ट, आंखों में पर्दे में स्पेशल कैमरे से देख सकते हैं। इसलिए कितने पेशेंट को मैं बोलता हूँ कि भाई आपको आँख के डॉक्टर को दिखाना है साल में एक बार, बोलेंगे सर सब सही तो दिख रहा है, आप क्यों भेज रहे हो?
जी जी।
कारण ये है कि बिकॉज अर्ली स्टेज में, शुरुआती तौर पे आपको बिल्कुल सिम्टम्स नहीं आएंगे, तो हर पेशेंट को साल में एक बार आँख की जांच कराना जरूरी है।
पर ये फिर ऐसे क्यों होता है कि आपने ज़िंदगी भर बॉडी का ख्याल रखा है, आप एक्सरसाइज कर रहे हो, सडनली थोड़ी एक्सरसाइज कम कर दी तो diabetes हो गया?
मैं पेशेंट्स को ये बताता हूँ कि आपकी शुगर तो बढ़ने के लिए तैयार बैठी है, आप जरा भी, हाँ, आप जरा भी ढील दे दो, आप एक महीने की ढील दे दो।
किसी की भी बॉडी में।
अब मैं अपने पेशेंट से बात करता हूँ तो जिनको ऑलरेडी diabetes है, जो बढ़िया रिपोर्ट के साथ आ रहे हैं, एच बी एन सी जो मैंने बात की थी सिक्स आया, सिक्स पॉइंट फाइव आया, तो बहुत खुश होते हैं पेशेंट कि सर आपने कंट्रोल करवा दी। मैंने बोला मैंने नहीं करवाई है, मैंने जो आपको बताए थे बदलाव आपने किए हैं, आपने शुगर कंट्रोल किया। I always say this, मैं पेशेंट्स के ऊपर ही सारा क्रेडिट देता हूँ क्योंकि वो इंपॉर्टेंट है पेशेंट को समझने को, बिकॉज वहाँ प्रॉब्लम क्या आती है कि जरा सी आपने ढील दी, पंद्रह दिन अपन गाँव चले गए, पंद्रह दिन घर में त्यौहार आ गया, शादी आ गई, शुगर तो बस बढ़ने के लिए तैयार बैठी है।
सर बुढ़ापे में सबको diabetes होता है क्या?
सबको नहीं, बट एल्डरली में अगर आप परसेंटेज वाइज देखेंगे तो उम्र के साथ diabetes की रिस्क बढ़ जाती है। बिकॉज उसका कारण वही है कि जब आप अस्सी साल के हैं, पचासी साल के हैं, आपका पैनक्रियास धीरे धीरे थकता है, इंसुलिन प्रोडक्शन भी थोड़ा कम होता है। जो आपके जवानी में चालीस साल की उम्र में, तीस साल की उम्र में जो इंसुलिन प्रोड्यूस हो रहा था, आज अस्सी साल की उम्र में उतना नहीं हो पाता है। और भी बाकी कारण होते हैं उम्र के साथ, तो उस वजह से भी diabetes आती है। बट अगर आपने शरीर का अच्छे से ध्यान रखा हो, डाइट एक्सरसाइज अपना मेंटेन किया हो, योग आप अगर करते हो, वॉकिंग अगर आप करते हो, तो हो सकता है कि आए भी ना। और अगर आएगी तो उतनी नहीं आएगी कि भाई चार गोलियां मुझे देनी पड़ रही है, इंसुलिन देना पड़ रहा है। हो सकता है कि सिर्फ डाइट और वॉकिंग से मैं कंट्रोल करवा दूँ थोड़ा सा बढ़ा के, या हो सकता है एक ही गोली, नाम की गोली से मैं कंट्रोल करवा दूँ। वो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि डाइट और एक्सरसाइज पे से विश्वास नहीं उठना चाहिए, वो ही आपका सहारा है।
जो बूढ़े पेशेंट्स आते हैं आपके पास, आ, उनमें मतलब अगर आप भारत के सारे एल्डरली लोगों को स्टडी करें, कुछ लोगों में जिनको diabetes हो चुकी है और कुछ लोगों में जिनको diabetes नहीं हो चुकी है, फ़र्क क्या होता है दोनों में?
जी।
ऐसे कुछ प्रिडिक्ट नहीं कर सकते?
नहीं, नहीं प्रेडिक्ट नहीं कर सकते इसमें।
जेनेटिक फैक्टर्स भी होते होंगे।
जेनेटिक फैक्टर्स, कहाँ आप रह रहे हैं, स्ट्रेस, अब पॉल्यूशन, आजकल कोविड के बाद भी कुछ पेशेंट्स में कोविड के बाद diabetes देखा गया है, तो स्टडीज़ अभी भी चल रही हैं, बट कोविड वायरस भी, कोरोना वायरस जो था उसका भी कुछ कुछ आया है कि भाई पैनक्रियास पे असर कर रहा है और मॉडिफाई कर रहा है।
अच्छा। जी जी जी।
एक एस रिसेप्टर करके होता है, वहाँ वो अटैच होके इंसुलिन प्रोडक्शन को मॉडिफाई कर रहा है। इसकी स्टडीज़ अभी भी चालू है, बट uh, कारण बहुत सारे हैं।
जी जी जी।
स्ट्रेस उसमें से एक है, नींद उसमें से एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है मैं यहाँ कहना चाहूँगा। अगर आप अच्छे से सात से आठ घंटे अगर आप सो रहे हैं तो आप खुद पे एक बहुत बड़ा फेवर कर रहे हैं, अपने लिए बहुत अच्छी बात कर रहे हैं, बिकॉज कम सोने से भी diabetes की रिस्क बढ़ती है।
जितने भी मेडिकल कॉन्वर्सेशंस हो रहे हैं ना, चाहे वो कैंसर डॉक्टर के साथ हो, स्किन डॉक्टर के साथ, आपके साथ, जिससे भी बात करिए, यही सेम फैक्टर्स निकल के आते हैं।
नींद, खाना पीना, एक्सरसाइज, एक्टिविटी, यही यही है, ये लाइफस्टाइल है।
हाँ।
लाइफस्टाइल एक शब्द है, बट उसके अंदर यही सारी चीज़ें आ रही हैं। अगर आप इन सब का ध्यान रखेंगे तो आप सोचिए स्किन आपकी अच्छी रहेगी, कैंसर की रिस्क कम रहेगी, शुगर, बीपी, कोलेस्ट्रॉल, हार्ट, ये सारी चीज़ें आपकी हेल्दी रहेंगी।
हम्म। फिर भी सर लोग नहीं सुनेंगे।
बहुत डिफिकल्ट है, मुश्किल है, बट uh, कुछ लोग ठोकर लगने के बाद सीखते हैं, कुछ लोग शायद हमारी ये बातचीत करने के बाद भी कोई बदलाव ले आए।
<laughs> अगर आपको ये क्लिप अच्छा लगा तो ऐसे ही हजार क्लिप्स अपलोड किए गए हैं इस चैनल पर, बस देखते जाओ और सीखते जाओ।